आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के लिए फ्रेश हरे मटर के नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। ये नाश्ता बनाने में बिल्कुल ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और खाने में भी बहुत ही ये टेस्टी लगता है। तो सबसे पहले हम एक मिक्सी का जार लेंगे और जार के अंदर हम ये फ्रेश हरे मटर ऐड करेंगे। आप चाहे तो हरे मटर को हल्का सा उबाल भी सकते हैं, मैंने इसे बिल्कुल भी उबाला नहीं है। अब इसके अंदर मैं दो हरी मिर्च को इस तरीके से काट के ऐड करूँगी। तीखा आप अपने पसंद के अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। और आधा इंच अदरक के टुकड़े को मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। आप चाहे तो इसके अंदर तीन से चार लहसुन की कलियाँ भी ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर मैं थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करूँगी, ये टोटल ऑप्शनल है। अब ढक्कन लगा के इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। इसका हमें पूरा फाइन पेस्ट तैयार नहीं करना है, इसे हमें दरदरा ही ग्राइंड करना है। मिक्सर को हम बंद करके चालू करके इसे पीसेंगे। कंटिन्यू हमें मिक्सर को नहीं चलाना है। अब मैंने इसे दरदरा पीस लिया हुआ है, आप देख सकते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। आज जो मैं हरे मटर का नाश्ता बनाने वाली हूँ, वो नाश्ता मैं इस सूजी के साथ बनाने वाली हूँ। तो मैंने एक कप के करीब ये बारीक वाली सूजी ली है। आप मोटी वाली सूजी भी यूज कर सकते हैं। अब मैंने एक कप के करीब सूजी ली है, तो इसके अंदर मैं तीन कप के करीब वाटर ऐड करूँगी। ये एक कप, दो कप और ये तीन कप। अब सूजी को हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। ये नाश्ते का घोल हमें एकदम पतला ही तैयार करना है। अब सूजी अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसके अंदर हम बाकी के और इंग्रेडिएंट ऐड कर लेते हैं। मैंने हाफ ऑनियन को इस तरीके से बारीक कट करके ले लिया है, इसे हम ऐड कर देंगे। और इसके अंदर मैं हाफ टेबल स्पून से भी कम हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ। हाफ टेबल स्पून के करीब जीरा, हाफ टेबल स्पून के करीब धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून के करीब रेड चिली पाउडर और हाफ टेबल स्पून के करीब चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो चाट मसाला के बदले आप इसके अंदर अमचूर का पाउडर ऐड कर सकते हैं। और इसके अंदर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम नमक ऐड करेंगे।
अब हमने जो हरे मटर को ग्राइंड करके रखा था, वो ग्राइंड किया हुआ हरा मटर हम इसके अंदर ऐड करेंगे। अब बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया इसके अंदर मैं ऐड करूँगी। अब इन सारी सामग्रियों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगे कि आपका ये जो बैटर है ज़्यादा गाढ़ा है तो आप इसके अंदर थोड़ा सा वाटर ऐड कर सकते हैं। हमारा बैटर जो है एकदम पतला है, इसके अंदर हमें वाटर एक्स्ट्रा ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब हमारे नाश्ते का बैटर जो है रेडी हो चुका है। अब हम चलते हैं गैस की ओर। गैस पे मैंने कढ़ाई रखा हुआ है। कढ़ाई के अंदर मैं आधा चम्मच के करीब तेल ऐड करूँगी और तेल को हम हल्का सा गर्म होने देते हैं। तेल हमारा हल्का सा गर्म हो चुका है। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम करके रखा है और हमने जो नाश्ते का बैटर बना के रेडी किया है, उसे हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद हम सारे मिश्रण को डायरेक्टली कढ़ाई में ऐड कर देंगे। अब सारे बैटर को मैंने कढ़ाई के अंदर ऐड कर दिया हुआ है। अब इसे हमें इसी तरीके से कंटिन्यू चलाते हुए मीडियम फ्लेम पे पकाना है। जब तक कि ये पूरी तरीके से गाढ़ा ना हो जाए और पैन से अलग ना होने लगे, तब तक हम इसे पकाएँगे। और गैस का फ्लेम आप बिल्कुल भी हाई ना रखें। आप चाहे तो इसके अंदर और भी वेजिटेबल ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कैप्सिकम, बीन्स, इन सब वेजिटेबल को भी आप बारीक कट करके इसके अंदर ऐड करेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। और इसे गाढ़ा होने में सिर्फ़ तीन से चार मिनट लगेंगे। और फ्रेंड, बहुत सारी हेल्दी रेसिपी मेरे चैनल पे है, उसके लिए आप मेरे चैनल पे विजिट कीजिए। और इस तरीके से इसे पकाने से क्या होगा, हमने जो हरे मटर को ग्राइंड करके इसके अंदर ऐड किया हुआ है, वो हरे मटर का कच्चापन भी निकल जाएगा और हमारी सूजी भी जो है अच्छे से पक जाएगी। अब आप देख सकते हैं कि ये पूरी तरीके से गाढ़ा हो चुका है और पैन से अलग भी हो रहा है। जब इस स्टेज पे ये आ जाए तो आप समझिए कि ये पूरी तरीके से रेडी है। आप देख सकते हैं। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब ये हल्का सा ठंडा हो चुका है। इसे मैंने पूरी तरीके से ठंडा नहीं किया हुआ है, इसे हमें हल्का सा गर्म ही रखना है। अब इसके अंदर मैं तीन से चार चम्मच के करीब चावल का आटा ऐड करूँगी। चावल का आटा ऐड करने से क्या होगा, हमारा ये जो नाश्ता है बहुत ही क्रिस्पी बनेगा। और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब चावल का आटा भी इसके अंदर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। मैंने थाली लिया, थाली के अंदर मैंने थोड़ा सा ऑयल ले लिया है। ऑयल को हम इस तरीके से स्प्रेड कर लेंगे थाली में और हमारे जो नाश्ते का मिश्रण है वो हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। अब सारे नाश्ते के मिश्रण को मैंने थाली के अंदर ऐड कर दिया है। अब इसे हम स्प्रेड कर लेंगे। अब सारे मिश्रण को मैंने थाली के अंदर अच्छे से स्प्रेड कर दिया हुआ है। आप अपने पसंद के अनुसार इसका लेयर थोड़ा सा मोटा और पतला कर सकते हैं। अब इसे हम सेट होने के लिए साइड में रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए। आप चाहे तो इसे फ्रिज में भी रख के सेट कर सकते हैं। 15 मिनट तक मैंने इसे सेट होने के लिए रखा हुआ था। ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसे हम नाइफ से कट करेंगे। आप अपने पसंद के अनुसार इसे किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अगर ये कट करते समय नाइफ में चिपकता रहे तो आप समझ जाइए कि आपका मिश्रण जो है अच्छे से सेट नहीं हुआ है। अब मैं इसे स्क्वायर शेप में कट करूंगी। अब मैंने सारे मिश्रण को टिक्की का शेप दे दिया हुआ है और इसे हम सेलो फ्राई करेंगे। तो सेलो फ्राई करने के लिए मैं इसके अंदर ऑयल ऐड करूंगी और ऑयल को हम मीडियम फ्लेम पे गर्म होने देंगे। आप चाहे तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। और हमने जो टिक्की का शेप दिया हुआ है मिश्रण को, उस टिक्की को आप एक डब्बे में बंद करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। आपको जब मन करे तब आप उस टिक्की को इस तरीके से फ्राई करके खा सकते हैं। अब हमारा तेल गर्म हो चुका है। अब इसके अंदर हम एक एक करके टिक्की ऐड करेंगे। चार से पांच टिक्की हम एक बार में फ्राई करेंगे और इसे हम मीडियम फ्लेम पे लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब ये नीचे से थोड़ा सा ब्राउन कलर का हो चुका है, इसे हम पलट लेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा कलर आया हुआ है हमारे नाश्ते का। और इसे तुरंत ही डालने के बाद आप नहीं पलटें, थोड़ा सा ये नीचे से सिक जाए तभी आपको इसे पलटना है। इसी तरीके से बाकी सारे हम पलट लेंगे। अब इन सबको मैंने पलट लिया हुआ है और मीडियम फ्लेम पे हमें इसे क्रिस्पी लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करना है कि ये चारों तरफ से एकदम क्रिस्पी हो जाए और ब्राउन कलर का हो जाए।
अब हमारी जो टिक्की है वो नीचे से भी अच्छे से सिक चुकी है। अब हमारा सूजी और हरे मटर का ये जो टिक्की है बनके तैयार हो चुका है। इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से बाकी के सारे टिक्की हम फ्राई कर लेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारे सूजी और हरे मटर का जो नाश्ता है बनके तैयार हो चुका है। और एक टिक्की मैं आपको बताती हूँ कि हमारी टिक्की जो है ऊपर से कितनी क्रिस्पी बनी हुई है और अंदर से कितनी सॉफ्ट। आप देख सकते हैं कि ये ऊपर से कितना क्रिस्पी है और अंदर से उतना ही सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये सूजी और हरे मटर की टिक्की की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल कविता की रसोई को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए रेसिपी के साथ। तब तक के लिए फ्रेंड्स, गुड बाय।